अम्बाला में आज शुक्रिवार को पोलिस कर्मचारियों को कोरोना की वैक्सीन लगाई गया जेल पोलिस कर्मचारियों को करोना वैक्सीन का क्टी का लगाया गया जेल अधिक्षक लगबीर सिंग बराड ने भी कोरोना वैक्सीन का टीका लगवाया और उन्होंने बताया कि सरकार की इस मुहिम के तहट जेल करमचारियों को भी शामिल किया गया है उन्होंने अपील करते हुए कहा कि कोरोना से बचाव के लिए सभी को ये टीका लगवाना चाहिए इसके कोई भी साइड एफेक्ट्स नहीं है असिस्टेंट जेल अधिक्षक नीलम ने बताया कि उन्होंने वैक्सीन का टीका लगवाया है और वह अच्छा महसूस कर रही है वही डॉक्टर कोशल ने बताया कि अंबाला में जो भी फ्रंट लाइन वरकर्स हैं उनको कोवी शील्ड वैक्सीन लगाई जा रही है चाहे वो डॉक्टर हैं या पुलिस विभाग से हैं गौरतलब है कि इससे पहले कोरोना के प्रथम चरण में कोरोना वैक्सीन लगाई गई थी इस दोरान पुलिस करमचारियों ने मीडिया से रूबरू होते हुए कहा कि वैक्सीन से कोई खत्रा नहीं है उन्होंने कहा कि उन्हें कोरोना वैक्सीन का टीका लगने के बाद कोई दिकत नहीं है उन्होंने इस दोरान सभी को करोना का टीका लगवाने का आवाहन किया बताते चले कि अमबाला में आज शुक्रिवार को पुलिस करमचारियों को करोना की वैक्सीन लगाई गई कोरोना वैक्सीन के दूसरे चरण में फ्रंट लाइन वारियर जेल पुलिस करमचारियों को को रूट लगाया गया है तो इसके कोई साइड एफेक्ट्स ने है मैंने आज लगवाई है तो सबको लगवानी चाहिए ताकि कोरोना से बचाव रह सके थेंक यूद्ध नाम नीला में मैं सेंट्रल जेल अंबाला पर असिस्टेंट सुप्रिटेंडन्ट हूँ और ये वैक्सिन लगाने के बाद मैं अच्छा फिल कर रही हूँ और कोई सका साइड इफेक्ट नहीं है जो अमबाला में जो है कोविशिल वैक्सिन लगाई जा रही है जो भी फ्रंट लाइन वरकर्स थे और जो भी हल्थ के डोक्टर्स थे और अब जो फ्रंट लाइन में जैसे हमारे कल परसों जेल पे जो है 107 लोगों को वैक्सिन लगी थी और आज भी लगबग सो के प्लस हम और इससे देखिये वैक्सिन से कोई किसी तरह का कोई भी खत्रा नहीं है जिन जिन को वैक्सिन लगी है उन्होंने अच्छा ही बदाया की अच्छा मैसूस कर रहे है किसी तरह की कोई भी दिक्कत इस वैक्सिन से नहीं हो रही है ऐसे ही लेटेस्ट को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवारी अफिलनो करें